Hello everyone, मेरा नाम है Manjit Singh और मैं आपको जो है पूरा Digital Marketing का जो Mastery Course है वो करवाने वाला हूँ So आज की इस Class के अंदर जो है हम Introduction to Digital Marketing करने वाले हैं कि Digital Marketing के अंदर क्या-क्या Opportunities हैं, किस तरह से Digital Marketing काम करता है Basically Digital Marketing क्या है, Overview जो है आज के इस पूरे Lecture के अंदर हम देखने वाले हैं So यहाँ पे Introduction to Opportunity in Digital Marketing आपके लिए क्या Opportunities हैं Digital Marketing के अंदर तो यह सारी चीज़े हम आज के इस सेशन के अंदर कवर करने वाले हैं तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Topics for this lesson कि इस lesson के अंदर जो आज का जो Lecture है, इसके अंदर हम क्या-क्या चीज़े कवर करने वाले हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे What is Digital Marketing? तो Digital Marketing क्या है, इसके बारे में हम अच्छे से समझेंगे फिर यहाँ पे Scope of Digital Marketing, अगर आप Digital Marketing कर लेते हैं उसके बाद जो है, as a career opportunity क्या है, scope क्या है market के अंदर कहीं ऐसा तो नहीं, जैसे की बीच में है, जो है, accounts के लिए काफी ज़ादा जो है, यहाँ पे सब लोगों ने तैयारी करी कि यहाँ पे जो है, बहुत ज़ादा वेकेंसी निकल रही थी, accounts के लिए, all of a sudden वो सारी जितनी भी opportunity थी, वो समापत हो गई अब बट Digital Marketing के अंदर ऐसी scope तो नहीं है, वो सारी चीज़े हम यहाँ पे discuss करेंगे यहाँ पे इसके बाद हम बात करने वाले है, our opportunity in digital marketing के digital marketing के अंदर हमारे लिए क्या opportunity है, हम क्या कर सकते हैं, किस तरह से हम digital marketing का इस्तेमाल करके अपने आपको जो है, advanced level पे लेके जा सकते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे who can learn digital marketing, digital marketing जो है, करने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, कौन कर सकता है, क्या qualifications होनी चाहिए तो वो बहुत सारी चीज़े हम पूरे lecture के अंदर discuss करने वाले हैं, finally हम यहाँ पे देखेंगे career opportunity, पूरा यह digital marketing complete करने के बाद, हमारे पास as a career opportunity क्या आ जाती हैं, हमारे पास कौन कौन से ऐसे source आ जाती हैं, कौन से ऐसे ways हैं, जिनके जरीए हम अपने career को काफी अच्छे से enhance कर सकते हैं, digital marketing के अंदर, तो यह सारे topics जो है, आज के इस lecture के अंदर हम cover करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं, what is digital marketing, तो digital marketing है क्या, तो digital marketing is any form of marketing, product or services that involve electronic devices, यहाँ पर कहने का मतलब है कि digital marketing एक ऐसा तरीका है, marketing करने का, promote करने का, चाहे वो किसी company के कोई product हो, या फिर किसी भी company की services हो, या फिर हमारे खुद के product हो, या फिर हमारे खुद की services हो, तो उन सभी को जब हम digitally promote करते हैं, digital कब होता है, जब हम किसी भी electronic device का इस्तेमाल करके, जिसके अंदर internet facility हो, और उसके जरीए जब हम market करते हैं, promote करते हैं products को, या services को, तो इसको कहा जाता है digital marketing, तो यहाँ पर भी ब marketing के, digital marketing के क्या types हैं, तो यहाँ पर बात करते हैं, दो तरह के types होते हैं, digital marketing के, एक होता है online marketing, एक होता है यहाँ पर offline marketing, तो online marketing and offline marketing में क्या differences हैं, इनको जड़ा अच्छे से समझते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर समझते हैं, online marketing क्या है, तो online marketing is promoting or creating brand awareness using internet, जब हम internet का इस्तेमाल करके जब हम अपने products को अपने brand को जो promote करते हैं चाहे वो हमारे product हैं यह services हैं तो जब हम उनको promote करते हैं हमारी company की brand value बनाते हैं उसका brand के बारे में aware करते हैं लोगों को safe for example अभी एक example लेती हैं यहांपे safe for example एक lux का साबून है नाने का तो वो हमें कैसे पता चला वो company पता नहीं कहां पर है या safe for example वो Mumbai के अंदर है तो Mumbai के अंदर वो company है लेकिन हमें कैसे पता चलता है अगर हम North India में हैं या हम South India में हैं तो हमें कैसे पता चलता है कि उस company ने जो क तो हमें किसे पता चलता है, हमें तब इसलिए पता चलता है, क्योंकि उन्होंने क्या करा है, किसी ना किसी तरीके से अपने brand को promote किया है, अपने products को promote किया है, अपनी चो services हैं उसको promote करा है, तब जाकर हमें पता चलता है, हमें किसे पता चलता है, market के अंदर इतने सारे product हैं, ह तो वो हमें पता कैसे चलती हैं, वो इसलिए पता चलती हैं क्योंकि companies जो manufacture कर रही हैं, या जिन companies की ऐसी services हैं, जो digital marketing प्रवाइड करती हैं, तो वो company हैं क्या करती हैं, product manufacturing companies के साथ में काम करती हैं, और वहां से जो है हमें पूरी उन products के बारे में जानकारी जो है, वो provide कराती है So digital marketing के बहुत सारे तरीके होते हैं, digital marketing करने के, तो जैसे कि यहां पे SEM होता है, ठीक है न, उसके बाद app development होता है, content marketing होती है, video marketing होती है, email marketing होती है, SEO होता है, उसके बाद web designing होती है, social media management होता है, branding होती है, ठीक है बहुत सारे तरीके हैं, जिसके जरीए हम क्या करते हैं, digital marketing कर तो यह सारे तरीकों के बारे में जो one by one हम पूरा इस course के अंदर इस पूरे mastery course के अंदर हम step by step करेंगे तो यह पूरा course के अंदर हम इनी सब चीजों के बारे में discuss करेंगे किस तरह से analyze करना होता है किस तरह से product जो है हमारे तक पहुंचने चाहिए right target audience कैसे find out करनी है digital के अंदर marketing क्या है offline marketing is a promoting और creating यहां पर बात वही आ रही है offline marketing is promoting मतलब किसी भी चीज़ को promote करना या फिर creating brand awareness यहां पर भी वही same चीज़ हो रही है बट यहां पर use क्या किया जा रहा है electronic but without internet electronic product इस्तेमाल करे जा रहे है electronic device इस्तेमाल करे जा रहे है but without internet जो है वो इस्तेमाल करे जा रहे तो यहाँ पे क्या है आपके पास TV एड्स वगेरा हम जब TV के उपर कोई भी मूवी देखते हैं या कोई भी हम सीरियल देखते हैं तो वहाँ पे बीच बीच में क्या है कि वो एड आती है तो वो एड क्या है वो एक्चुली offline marketing कहलाती है वो which is also again a digital marketing का ही पार्ट है वो भी क् वो electronic device के जरीए ही हम वो advertise देख रहे हैं तो लेकिन वहाँ पे internet connectivity नहीं है बर वहाँ पे जो है हमारा पास एक अलग जरीया है वो एड पहुचाने का हमारे तक तो वो भी क्या है एक TV हो गया फिर हम यहाँ पे जो है billboards वगेरा देखते हैं जो electronic जो बहुत सारी cities के अंदर ज यह जो है काम करें वहाँ पे एक होती है फिक्स वाली तो जो एक traditional में यूज होती थी लेकिन अभी latest जो technology के साथ में जो holding से इस्तिमाल होती है वो क्या digital के साथ में चलते हैं LED वाले screen के साथ में है तो वहाँ पे हर समय में टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है एड्स वगेरा तो वो फ़ारी जीजें को साथ में जब हम advertise करते हैं वो offline marketing के अंदर आता है तो यहाँ पे इसके बाद आता है traditional marketing versus digital marketing तो traditional के अंदर क्या और digital के अंदर क्या है किस तरह से यह traditional और digital दोनों है different है तो यहाँ पे factors की बात करेंगे factors में जो है आपका reach आजाएगा फिर targeting आजाएगा फिर प्राइस आजाएगा फिर उसके बाद फिर ROI आएगा तो यहाँ पे पहले बात करते है traditional की और यहाँ पे हम digital की तो यह जो है प किसी newspaper में add दे रहे हूँ print के पहले जो है online available नहीं था तो यहाँ पे हम कोई भी add अगर print media में दे रहे थे मतलब newspaper में दे रहे थे या newspapers के अंदर flyer प्रिंट करवा के डलवाते थे तो वहाँ पे आपके पास एक limited reach है बतलब सही जगे पे सारी जगे पे जहाँ पे हम target करना च होँच सकते तो यहाँ पे reach जो है आपकी limited है लेकिन यहाँ पे digital के अंदर आपकी reach क्या है global आप world के यहाँ पर बैठे बैठे आप world के किसी भी कोने को किसी भी country को किसी भी state को किसी भी city को जो है आप यहाँ पे target कर सकते हो तो यह है power of digital marketing तो यहाँ पे बात करें फिर targeting की त जिन तक वो newspaper एड जारी है या वो हमारी पहली बात तो वो चीज़ है कि वो लोग हमारी उस एड को पढ़ेंगे भी की नहीं पढ़ेंगे that is first second क्या है कि अगर किसी ने पढ़ा भी तो क्या वो बाकी वो हमारे तक पहुंच सकते हैं suppose को लो अपनी newspaper में एड दी लेकिन वो newspaper कहां पर जाके किसी ने रीड करा जो बहुत दूर गाओं में जाकी newspaper में पढ़ा तो अब गाओं से कोई person क्या आपकी कोई चोटी सी product के लिए या फिर आपकी कोई service के लिए आप तक पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा वैसे ही यहाँ पर digital marketing के अंदर क्या है यहाँ पर very specific अगर आप चाहते हो कि जो online में सर्च करें देखो आज की date में आप और हम सभी लोग कुछ भी चीज होती है हम सीधा online सर्च करते हैं चाहे वो कोई भी media हो चाहे वीडियो के जरीए हो या फिर google search engines के जरीए हो तो वहाँ पर हम क्या करते हैं कोई भी चीज करते हैं तो वहाँ पर हम specifically keyword डालते हैं अब keywords क्या होते हैं इनको आगे चलके हम discuss करेंगे example लेता हूं मैं यहाँ पर सिर्फ और आपको आपकी Mumbai City के अंदर जो है cabs book करनी है तो हम क्या लिखते हैं वहाँ पर cab services in Mumbai लिखते हैं तो वहाँ पर जितनी भी cab services available होंगी वो सारी के सारी क्या होंगी हमारे पास आएंगी तो लेकिन यहाँ पर हम चाहते हैं digital marketing के अंदर जो भी cab service को अगर target करे cab service करके अगर कोई keyword enter करे तो ही उसको हमारी add दिखन है उसके बाद यहाँ पर pricing की बात करें तो pricing comparison में traditional versus अगर digital की बात करें तो traditional आपका जो है वो काफी expensive है लेकिन digital आज की date में क्या है इतना ज्यादा expensive नहीं है बट फिर भी जो है लोगों को इसके बारे में अभी भी जो है knowledge नहीं है कि digital क्या कर सकता है digital की क्या power है generally लोग traditional business में चले आ रहे हैं वो newspaper article देना newspaper में आड देना flyers गलवाना तो इन में ज्यादा विश्वास रखते हैं क्योंकि उनको digital का knowledge नहीं है यहाँ पे digital के अंदर वो अपनी जो right target audience को भी target कर सकते हैं और साथी साथ अपना जो expense है उसको कम कर सकते हैं यह चीज उनको नहीं पता ह तो यहाँ पे digital के अंदर हमारा budget अगर से for example 500 रुपे का तो हम 500 रुपे में आड चला सकते हैं अगर हमारा budget एक दिन का 1000 रुपे का तो हम 1000 रुपे में चला सकते हैं अगर हमारा budget 5000 का तो हम 5000 10 लाग का तो 10 लाग लगा सकते हैं तो यह हमारे पास target specific है जतना हमारा budget है as per that budget हम जो है डिजिटल मार्केटिंग के अंदर add कर सकते हैं लेकिन ट्रडिशनल मार्केटिंग के अंदर अगर newspaper में add दे नहीं है तो वहाँ पे से for example आपको जो है 10,000 लगने है तो आपको देने ही पड़ेंगे फिर आपका budget अगर 10,000 का है तो आप दे सकते हो नहीं है तो फिर नहीं दे पाओगे आप गया पांच अजार है तो भी आप 10,000 में जो है newspaper में add नहीं दे पाओगे लेकिन digital के अंदर ये सारी जो है आपके boundaries नहीं है अब यहाँ पे बात करते है ROI मतब benefit guarantee क्या है तो यहाँ पे conversion ratio क्या है sale क्या है output क्या है तो यहाँ पे क्या है traditional के अंदर हमारे पास कोई guarantee नहीं है कि हमारी जिस purpose के लिए हमने वो add दी है तो वो हमारे पास वापस कुछ हमें उसका benefit मिलेगा कर नहीं मिलेगा तो यह हमारे पास target specific नहीं है वहीं पे अगर digital की बात करें तो digital के अंदर guarantee होता है कि अगर आपकी 100 लोगों तक पहुंच रही है तो 100 लोगों तक वो उन्हीं लोगों तक आपकी ad पहुंच रही है जो वाकिए उसी particular चीज के लिए सर्च कर रही है अगर वो सर्च कर रहा है सब यहाँ पर TV खरीदना है अगर मैं TV खरीदना चाहता हूं तो मैं online जाके सर्च कर रहा मैंने TV के लिए तो जो TV से related services है या TV products है जो भी लोग sale कर रहे हैं उसको उनकी अगर ad होगी तो वो मुझे सरफ TV की दिखेगी मुझे को दूसरी ad नहीं दिखेगी तो यहाँ पर people use to consume content via TV यहाँ टीवी के जरीए जो है content करते हैं newspaper, news paper की जगे पर आज ज़्यादा लोग नहीं पढ़ते हैं लेकिन क्या करते हैं online available है magazine जो है वो भी online available है radio है online available है और उसके बाद यहाँ पर people are using facebook YouTube के उपर videos देख रहे हैं reading blogs तो इस तरह की बहुत सारी चीजे जो है हमारे पास क्या हो रही है use में आ रही है तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि benefit क्या हो रहा है कि we have to advertise where people hang out हम कहाँ पर target करना चाहते हैं हमें कहाँ पर target करना है जहां से हमें जो है लोग hang out करें जहाँ पर लोगों की भीड होगी suppose को लोग आपने एक ad लगा दी ऐसी जगे पर ad लगा ही जहाँ पर कोई भी उसको देखने वाला नहीं है क्या आपको कोई benefit मिलने वाला है नहीं मिलने वाला है तो हमें जो है digital marketing के अंदर भी वहाँ पर ad लगानी है वहाँ पर target करना वहाँ पर advertise करना जहाँ पर लोग ज़्यादा से ज़्यादा time spend करते हैं आज देखो YouTube के उपर पहले Facebook के उपर था फिर दीर दीर चेंज होके आज YouTube के उपर सबसे ज़्यादा traffic देखने को मिल रहा है तो second largest जो है वो बनने वाला कुछी समय के अंदर तो यहाँ पर Google के बाद यूटूब जो है वो number two पे आने वाला बहुत ही जल्दी क्योंकि वीडियो content जो है बहुत ज़्यादा consume किया जा रहा है तो इसलिए YouTube के उपर जो है बहुत सारी ad भी आती हैं आप देख सकते हो बहुत सारे बड़ी-बड़ी companies की ad आने लगी है बहुत expensive ads आने लगी है तो यह सारी चीज़े क्या हैं क्यों लोग वहाँ पर ad दे रहे हैं क्योंकि वहाँ पर लोग time spend कर रहे हैं तो जहाँ पर लोग दिख रहे हैं जहाँ पर जो अगर आप दिखोगे तब ही बिकोगे, अगर आपका कोई product दिखनी रहा है तो बिकेगा भी नहीं, तो यहाँ पे इसलिए हमें क्या digital marketing जो है बहुत ही important है, जिसके लिए हमें काम करना है, अब यहाँ पे बात करते है digital marketing के scope क्या है तो digital marketing industry जो है वो काफी boom पे है हर जगे पे digital marketing जो है digital industry जो है, वो boom पे आती जरी है अगर 2018 के जो एक survey किया गया था, उसके according जो है, यहाँ पे 2.5 lakhs job opportunities है जो digital, specifically digital marketing domain के अंदर जो है, इंडिया के अंदर निकली थी, 2.5 lakhs job you can imagine, सिरफ इंडिया की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, कि इंडिया के अंदर जो है, अगर 5.5 lakhs job 2018 के अंदर निकली है, तो वहीं पे अगर 2020 के अंदर बात करी जाए जो survey के according, कि 2020 तक जो है, यही job बढ़के 5.5 lakhs वाली कितने पे पहुंचाएंगी 25 lakhs की job opportunities बन जाएंगे digital marketing के अंदर तो अभी आप यहाँ पे imagine करके देखो, यहाँ पे कोई हम fake बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे reality base पे बात कर रहे हैं यहाँ पे, अगर imagine करके देखो कि जितनी भी countries हैं, इंडिया की बात कर लें, इंडियान government जो है, वो क्या कर रही है वो continue prompting कर रही है continue हमें पुश कर रही है digital interaction के लिए continue यहाँ पे digital marketing digital world का digital पूरा इंडिया बनाना है, तो उसमें हमें क्या करने का मिला, बहुत सारी changes देखने को बिले, जहाँ पे आप खुद imagine कर सकते हैं, कि जहाँ पे government जो है, वो खुद इस चीज को promote कर रही है, तो आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं, कि marketing digital marketing की scope जो है, वो नीचे आगे जाएगी, या और बड़ेगी तो definitely अभी तो यहाँ पे बहुत कम लोग जो है, online अब यह तो बहुत लोग आने बाकी है, तो पूरा world है, हमारे पास तो open जहाँ पे हम digital marketing के जरीए जो है, अपने करीर को enhance कर सकते हैं, अब यहाँ पे Google का एक example लेते हैं, यहाँ पे Google के search की रहे के, यहाँ पे Google handle more than 5.6 billion search per each day, मतलब हर दिन जो है, वो 5.6 billion search जो है, वहाँ पे पूरे handle करता है, एक दिन के अंदर, वहीं पे अगर, it is most used search engine, आप देख सकते हैं यहाँ पे, कि सबसे ज़्यादा x, y, z, आप कहीं पे भी जाके देखो, तो Google जो है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किये जाने वाला, market के पूरे world के अंदर, जो है, एक search engine है, तो जिसके अगर market share की बात करें, तो 90.2% जो है, market share सिर्फ और सिर्फ Google का है, बाकी जितने भी search engines हैं, उनका बहुत कम है तो यहाँ पे सोचते हो कि 90% भी अगर बात करें, तो 90% अगर Google पूरा market share cover कर रहा है, तो कितने लोग जो है, यहाँ पे online में, जो है, यहाँ पे आप खुदी अंदाजा लगा सकते हैं, online जिया हो है पहुंचते जा रहे हैं, तो यहाँ पे Google अगर बात करें कि, आज की date में, जो है, करीब 64,000 जो है, request को जो है, process कर रहा है every second, मतलब हर second पूरे world की बात करें 64,000 जो है, यहाँ पे हर second जो है, Google process कर रहा है, request को, जितनी भी उसके उपर search करी जा रही है तो 5.6 billion search per day and 2 trillion search per year worldwide, जो है Google आज की date में handle कर रहा है और यह आगे जाके, और भी बढ़ने वाली हैं, और भी यहाँ पे बढ़ रही है, reach और भी ज़्यादा broader हो रही है तो यहाँ पे बात कर रहे है, skills की कि आपको कौन-कौन सी skills की requirement है, इस course को करने के लिए basically आपको जो है, English skill जो है, वो must है, क्योंकि यहाँ पे digital marketing के अंदर जो है या तो read करने के लिए, या analyze करने के लिए, या optimize करने के लिए, या उसके उपर काम करने के लिए, जो आपको English जो है, वो आनी चाहिए, जरूरी नहीं है कि आपको बहुत अच्छे से English आनी चाहिए, अगर basic English भी आ रही है आप अच्छे से समझ सकते हैं, आप जो चीजे लिख रहे हैं, वो perfect लिख सकते हैं तो आप यहाँ पे यह course आगे कर सकते हैं इसको join कर सकते हैं, तो यहाँ पे anyone with basic understanding of internet दूसरी requirement क्या है यहाँ पे? अगर आपको basic internet की भी requirement है क्योंकि यहाँ पे पूरा काम आपका digital world में होना है, internet के उपर होना है तो यहाँ पे आपको internet का knowledge होना basic बहुत ही important है बाकी सारी चीजे हम आपको सिखा देंगे उसके बाद आपको website का knowledge होना चाहिए कि किस तरह से website वो काम करती है website होती क्या है क्या होता है websites तो यह थोड़ा आपको basic knowledge जिसका भी होना चाहिए उसके बाद आपका सबसे important चीज है कि अगर digital marketing course आप करना चाहते है और 6 के अंदर success होना चाहते है तो आपका interest जो है वो इस technology के अंदर होना चाहिए और इसके बाद अगर आपके बास कोई भी programming की requirement नहीं है यहाँ पे कोई भी coding आपको नहीं आती है तो कोई फरक नहीं पड़ता है यहाँ पे हम आपको coding करवाने वाले भी नहीं है क्योंकि digital marketing अंदर coding की requirement नहीं है यहाँ पे बहुत सारी चीज़े जो है हमारे पास other पड़ी है जिनके base के उपर में हम बहुत ही असानी से एक successful digital marketer बन सकते हैं अब यहाँ पे finally हम बात करते हैं career opportunity की अगर हम digital marketing course जो है complete कर लेते हैं उसके बाद हमारे पास कौन-कौन सी opportunity है हम कैसे काम कर सकते हैं तो digital marketing करने के बाद आप सबसे पहले क्या कर सकते हो आप professional job join कर सकते हो professional job आप कहाँ पे करोगे आप किसी भी company के साथ में job join कर सकते हो आज की rate में हर company के अंदर digital marketing के लिए एक department available है marketing department होता था पहले लेकिन अभी digital marketing का एक अलग department बन गया है जहाँ पे digital को लेके पूरे अपनी services को अपने products को वो लोग enhance करते हैं तो वहाँ पे आप professionally job कर सकते हो अगर आप ये professionally job नहीं करना चाते हो आप online earning से कर सकते हो online earning के लिए बहुत सारे source है तो आगे चलके जैसे हम आगे बढ़ेंगे scores के अंदर तो आपको सारे sources के बारे में किसी भी company का कोई project लेके उसके उपर काम कर सकते हो अगर ये भी नहीं करना चाते तो या आप entrepreneur बन सकते हो तो यहाँ पे आप खुद का business start कर सकते हो खुद का business start करके अपने नीचे किस तरह से employees को handle करना होता है किस तरह से अपने business को expand करना होता है तो ये सारी चीजे आपको बुरे digital marketing course के अंदर सिखाई जाएंगी तो definitely वो सारी skills को आप क्या करो अपनी business में लगा दो तो आप success हो जाओगे तो ये कुछ ऐसी career opportunity है चार ऐसे रस्ते आपके बास open रहते हैं हर time जब आप यहाँ पे बिल्कुल भी आपको risk लेने की जरूरत नहीं अपने career के अंदर बिल्कुल बिंदास जो है अपना career जो है digital marketing के अंदर आप आगे enhance कर सकते हो so thank you very much guys आज के लिए इतना करते हैं और अगर आपके कोई भी query है कोई भी doubt है तो यह मेरा whatsapp number दिया गया है तो आप मुझे whatsapp पे contact कर सकते हैं whatsapp पे contact करने का आपका timing रहेगा morning 10.30 से लेके 5 o'clock के बिच में आप कभी भी मुझे contact कर सकते हैं आपकी कोई भी queries हैं आपकी सारी queries को resolve किया जाएगा आपको पूरा course के दोरान आपको सारी चीजे जितनी भी सिखाई जाएगी वो आपको repeat किरने के लिए video recording भी आपको provide करी जाएगी अब इसके साथ-साथ अगर आप ये पूरा course complete करते हैं चाहे वो 1 month का हो, 2 month का हो, 3 month का हो 4 month का हो, 5 month का या 6 month का हो तो इसमें आप complete करने के बाद में कर सकते हो, और साथ-साथ यहाँ पर पूरा course complete होने के बाद हमारे end से जो है निरंकर infotech का आपको एक digital marketing का जो है पूरा एक certified किया जाएगा आपको एक certification दिया जाएगा जिसका इस्तेमाल करके आप अपने career के लिए जो job ढूंड रहे हो अगर आप कहीं करना चाते हो तो वहां पर आप साथ में लगा किये जो है एक digital marketing के लिए अपनी job जो है वो join कर सकते हो